पास बुला के गले से लगा के तूने तो बदल डाली दुनिया। नए हैं नज़ारे नए हैं इशारे, रहे ना वो कल वाली दुनिया।
तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों यहाँ पर सभी दसवीं पास कैंडिडेट के लिए एक बहुत ही शानदार वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो है रिलीज किया गया है विभाग की तरफ से, जो कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की तरफ से यह वैकेंसी आई हुई है। देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, ये जो वैकेंसी है ना पूरी तरीके से परमानेंट सरकारी भर्ती है। तो आप लोग इस असमंजस की स्थिति में मत रहिएगा कि सर ये वैकेंसी किस प्रकार की वैकेंसी है, संविदा भर्ती है, प्राइवेट भर्ती है, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। पूरी तरीके से ये परमानेंट सरकारी भर्ती है और इसमें सभी दसवीं पास कैंडिडेट जो है ये अप्लाई कर सकते हैं, आपके चाहे कितने भी परसेंटेज मार्क्स हो। देखिए दोस्तों सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको बताऊंगा, नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा, बस वीडियो को आप लोग अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग में यह नई भर्ती आई है दोस्तों, जो कि पूरी तरीके से ग्रुप सी के पदों पर यह भर्ती निकल करके आई है। देखिए इसमें नंबर ऑफ टोटल सीटों की अगर मैं बात करूंगा ना तो 510 पदों पर यह भर्ती का नोटिफिकेशन जो है रिलीज किया गया है, जिसमें क्वालिफिकेशन मात्र दसवीं पास रखा गया है। इसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट जो हैं ये अप्लाई कर सकते हैं। आपने किसी भी बोर्ड से दसवीं की परीक्षा पास कर रखी है, उससे किसी भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूंगा तो अट्ठारह साल से लेकर के पैंतीस साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ये मैंने आपको जनरल कैटेगरी का बताया है। उसके अलावा आर का मतलब होता है रिलैक्सेशन, यानी कि ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको तीन साल, वे अड़तीस साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एससी एसटी के जो कैंडिडेट हैं वे 40 साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर पीएच हैंडीकैप वाले जो कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं वे भी यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनको पूरा पूरा 10 साल का एज में रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा, यानी कि ये 50 साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए दोस्तों jssc के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है। अगर पद की मैं बात करूंगा तो फील्ड वर्कर, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, फील्ड वर्कर के पद पर भर्ती निकाली गई है, जो कि पूरी तरीके से ग्रुप सी के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। तो मैं आपसे बता रहा हूं कि अगर आपने दसवीं की परीक्षा पास कर रखी हो ना तो यार आपको जरूर से जरूर अप्लाई करना चाहिए इस वैकेंसी में। देखिए इस वक्त की अगर मैं बात करूंगा तो बहुत सारी वैकेंसी ऐसी है जो कि दसवीं पास पर आई हुई है, जैसे कि एसएससी, एमटीएस और हवलदार के पदों पर आठ हज़ार से ज़्यादा सीटों पर नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया। इसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो गया है। यार आप लोग क्यों नहीं अप्लाई करो, आप लोग अप्लाई कीजिए ना। उसके अलावा मुंबई एयरपोर्ट में भर्ती आई हुई है दोस्तों, जिसमें कि सभी दसवीं पास ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसमें किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, यानी कि दसवीं के परसेंटेज के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा, केवल एक इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। अभी इसके रिगार्डिंग मैंने कल वीडियो बनाया था, वो वीडियो जाकर के आप लोग देखिए अगर नहीं देखे हैं तो, और उन सभी वैकेंसी में फॉर्म को अप्लाई कीजिए, नहीं तो हाथ पे हाथ धरे बैठने से कुछ भी यहाँ पर होने वाला नहीं है। इस चीज़ को आप लोग समझिएगा। देखिए दोस्तों इस वैकेंसी की अगर मैं बात करूंगा तो अप्लाई कब से स्टार्ट होगा सर ये बता दीजिए। तो दोस्तों एक अगस्त से, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ एक अगस्त से लेकर के 31 अगस्त तक जो है इस वैकेंसी का ऑनलाइन आवेदन का प्रोसीजर जो है चलाया जाएगा। तो अभी तो चलिए अभी आपके पास समय है, क्योंकि आज तीन तारीख है, अभी करीब करीब अभी आपके पास सत्ताईस अट्ठाईस दिन का समय बचा है, ठीक है ना। लेकिन अभी से आपको क्या करना है, तैयारी में जुट जाना है, ठीक है ना। तैयारी अभी से करेंगे तब जा करके आप एग्जाम जो है क्रैक कर पाओगे। फीस कितना लगेगा, अब देखिए एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको क्लियर करना चाहता हूँ, काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन यार बहुत ख़राब है, ठीक है ना। अगर 500-800 रुपये फॉर्म भरने के लिए उनसे पैसे मांग लिए जाते हैं तो उनके पास इतना पैसा नहीं होता है कि वे फॉर्म को फिल करें। लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस वैकेंसी में ये जो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की तरफ से वैकेंसी निकल करके आई हुई है, इसमें अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो मात्र आपका सौ रुपये लगेगा, बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैसा नहीं लग रहा है। उसके अलावा अगर आप रिजर्व कोटे के अंतर्गत आते हो ना, जैसे कि एससी एसटी कैटेगरी से आते हो तो आपका कोई भी पैसा नहीं लगेगा। पीएच हैंडीकैप वाले भी यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, उनका भी कोई पैसा नहीं लगेगा, यानी कि बिल्कुल निःशुल्क आप इस वैकेंसी में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो इससे अच्छा और शानदार मौका आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। सर ये बताइए सैलरी कितनी दी जाएगी इस वैकेंसी में अगर मेरा सिलेक्शन हो गया तो? देखिए दोस्तों सैलरी की अगर मैं बात करूंगा, चूंकि ग्रुप C के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, फील्ड वर्कर के पद पर यह भर्ती निकाली गई है, तो इसमें जो आपको शुरुआती सैलरी दी जाएगी वो दिया जाएगा अट्ठारह हजार रुपए, ठीक है ना। लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे सैलरी आपकी इंक्रीज होती रहेगी। जो लास्ट आपकी सैलरी जाएगी वो जाएगी छप्पन हजार नौ सौ रुपए तक। तो यार सैलरी भी यहाँ पर ठीक ठाक है, किसी प्रकार का कोई भी बाउंडेशन कोई भी दिक्कत नहीं है। जॉब लोकेशन सर ये बताइए कहाँ पर रहेगा, कहाँ पर मुझे रह करके जो है काम करना पड़ेगा। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट तो अप्लाई इसमें कर ही सकते हैं, लेकिन जो आपका जॉब लोकेशन रहेगा दोस्तों वो रहेगा jharkhand में। जी हाँ दोस्तों, jharkhand में रह करके आपको ड्यूटी करनी पड़ेगी, नौकरी करनी पड़ेगी। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो आप जो है इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है, इस चीज़ को आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है ना। अब सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में मैं आपको जानकारी दे देना चाहता हूं। तो सबसे पहले इस वैकेंसी में आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसे हम लोग हिंदी में दस्तावेज सत्यापन कहते हैं। आपके जितने भी दस्तावेज है ना, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, उसके अलावा जो है शैक्षणिक योग्यता हो गया, उसके अलावा निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड है ना, ये सारी चीज़ों को डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है ना, दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा। उसके बाद आपका छोटा सा मेडिकल होगा, जो कि आपको मालूम है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से एक से दो दिन में मेडिकल सर्टिफिकेट बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। वो चीज़ आपको बनवा लेना, उसके बाद फाइनली आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस बिल्कुल सिंपल रखा गया है, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी टाइपिंग टेस्ट आपका नहीं लिया जाएगा, ठीक है ना। उसके अलावा यहाँ पर किसी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लिया जाएगा, मतलब किसी प्रकार की कोई झंझट ही नहीं है यार, नॉन स्टॉप भर्ती है, सिलेक्शन प्रोसेस जो है बहुत फास्ट होगा। उसके अलावा अब मैं आपको यहाँ पर सिलेबस के बारे में बता देना चाहता हूं कि ये जो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की तरफ से जो वैकेंसी आई है इसका सिलेबस क्या क्या रहेगा, कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको किस प्रकार से तैयारी करनी है। तो देखिए दोस्तों, सिलेबस से बताने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूं, ये जो वैकेंसी निकाली गई है ना वो jssc की तरफ से निकाली गई है, jharkhand राज्य की तरफ से वैकेंसी ये निकाली गई है, जो कि पूरी तरीके से गवर्नमेंट भर्ती है, सरकारी परमानेंट भर्ती है। सिलेबस की अगर मैं बात करूंगा तो तीन पार्ट में यहाँ पर आपका एग्जाम होगा, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। तीनों पार्ट का सिलेबस मैंने यहाँ पर लिख रखा है। देखिए पार्ट वन की अगर मैं बात करूंगा तो भाषा ज्ञान से आपके जो है 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन जो होगा वो तीन नंबर का होगा। और देखिए इस चीज को आप लोग अच्छे से ध्यान दीजिए, ठीक है ना, इस पर अच्छे से फोकस कीजिएगा, नहीं तो बाद में क्या होगा कि आप केवल कमेंट करते रहोगे। देखिए यार, मेरा पूरा फोकस ये रहता है ना कि जब मैं वीडियो के माध्यम से आपको चीज़ें समझा रहा हूँ तो सारी चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, ताकि आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी डाउट ना रहे, कोई भी संदेह ना रहे, आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट ना करें, ठीक है ना। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं इसका रिप्लाई भी देता हूं। आप लोग देखते ही रहते हो कि मैं आपको जो है कमेंट का रिप्लाई भी देता रहता हूं, ठीक है। तो भाषा ज्ञान से यहाँ पर 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, दो घंटे का समय दिया जाएगा और निगेटिव मार्किंग जो है वन बाई थ्री रहेगा, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आप गलत करते हो तो एक नंबर आपका जो है यहाँ पर काट लिया जाएगा, ठीक है ना। तो सोच समझ करके आपको सॉल्व करना है। हिंदी की अगर मैं बात करूंगा तो हिंदी से 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पर। उसके अलावा इंग्लिश की अगर मैं बात करूंगा तो इंग्लिश से 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 120 क्वेश्चन यहाँ पर हो जाएगा जो कि पार्ट वन से यहाँ पर इस सिलेबस से पूछा जाएगा। उसके अलावा पार्ट टू की अगर मैं बात करूंगा तो पार्ट टू में जनजातीय भाषा से रिलेटेड आपके सवाल पूछे जाएंगे। चूंकि आप सभी लोग को मालूम है jharkhand राज्य की तरफ से ये वैकेंसी निकल करके आई हुई है, इसलिए jharkhand में कौन कौन सी लोकल लैंग्वेज बोली जाती है उसी से संबंधित जो जनजातीय भाषा है उसी से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन सौ होंगे, तीन सौ अंक का, यानी कि जो एक क्वेश्चन होगा वो आपका होगा तीन नंबर का, ठीक है ना। उसके अलावा दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा यहाँ पर और निगेटिव मार्किंग जो है वन बाई थ्री रहेगा। तो सोच समझ करके आपको सॉल्व करना है। यहाँ पर पासिंग मार्क्स बताया गया है। देखिए नोटिफिकेशन में पूरी तरीके से क्लियर किया गया है कि अगर आप ये जो पार्ट टू का सिलेबस है इसमें अगर आप थर्टी परसेंट मार्क्स ले आते हो ना तो आपको क्वालिफाई माना जाएगा। मतलब बहुत ज़्यादा नंबर नहीं लाना है, सौ में से अगर मान लीजिए कि आप तीस नंबर प्लस ले आते हो ना तो आपको पास यहाँ पर माना जाएगा, आप क्वालिफाई कर ले जाओगे। तो मुझे नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई दिक्कत होगी, आप लोग आसानी से इसे क्वालिफाई कर सकते हो। बस थोड़ा सा जो है आपको पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, बिना मेहनत के यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तीसरे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन 120 होंगे, 360 अंक के। जो एक क्वेश्चन आपका होगा वो तीन अंक का होगा। निगेटिव मार्किंग यहाँ पर वन बाई थ्री रखा गया है। दो घंटे का समय यहाँ पर आपको दिया जाएगा। यहाँ पर भी अगर एक क्वेश्चन आप गलत करते हो तो एक नंबर आपके जो है कट कर लिए जाएंगे, ठीक है ना। जनरल अवेयरनेस की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर जनरल अवेयरनेस से चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो समसामयिक घटना है जो इस वक्त वर्तमान समय में चल रहा है उसी से रिलेटेड यहाँ पर चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा jharkhand जीके से, चूंकि स्पेशल तौर पर jharkhand राज्य की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, इसलिए यहाँ पर jharkhand जीके से यहाँ पर आपसे सवाल पूछा जाएगा। नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन 50 होंगे और सबसे ज्यादा क्वेश्चन jharkhand जीके से ही पूछा जाएगा। तो इन दो टॉपिक को आपको अच्छी तरीके से कवर करना है, जनरल अवेयरनेस और jharkhand जीके। उसके अलावा मैथ की अगर मैं बात करूंगा तो मात्र 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखिए काफी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका कि मैथ काफी वीक है, ठीक है ना। वो कहते हैं कि सर मुझे मैथ जो है समझ में नहीं आता है। तो यार आपसे यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, मात्र 10 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर थोड़ा बहुत भी अगर आपको मैथ आती है ना तो आप यहाँ पर सॉल्व कर ले जाओगे, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। साइंस की मैं बात करूंगा तो साइंस से यहाँ पर आपके 20 क्वेश्चन रहेगा, नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन 120 रहेंगे। और देखिए इन तीनों पार्ट को मिला करके यहाँ पर आपका जो है मेरिट तैयार किया जाएगा, ठीक है ना। तो तीनों पार्ट को आपको क्वालिफाई करना जरूरी है। ये मत सोच लीजिएगा कि पार्टिकुलर किसी एक पार्ट को लेकर के यहाँ पर मेरिट तैयार की जाएगी, तीनों पार्ट को मिला करके यहाँ पर मेरिट तैयार किया जाएगा और हो सकता है कि नॉर्मलाइजेशन का भी प्रोसेस इसमें किया जाए, ठीक है ना। तो दोस्तों ये स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की तरफ से वैकेंसी निकल करके आई है, जो कि jharkhand राज्य में ये वैकेंसी निकल करके आई हुई है फील्ड वर्कर के पद पर। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगले महीने से इसका ऑनलाइन आवेदन पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। इसकी तैयारी आप सभी लोग अभी से स्टार्ट कर दीजिए। उसके अलावा दोस्तों देखिए एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि यार अगर आप 10वीं पास हो ना तो इस वक्त बहुत सारी वैकेंसी जो है आई हुई है। रिसेंटली में वर्तमान समय बहुत सारी वैकेंसी चल रही है। आप लोग जो है उस वैकेंसी में जाकर के फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। सबसे पहले अगर आपने अभी तक MTS Hawaldar के पद पर भर्ती जो आई हुई है 8000 से ज़्यादा पदों पर, उसमें अप्लाई नहीं किया है तो उसमें सबसे पहले जाकर के अप्लाई कीजिए। उसके अलावा मुंबई एयरपोर्ट में भर्ती आई हुई है जिसका वीडियो मैंने कल ही बनाया था, तो वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो जाकर के देखिए और उसमें भी अप्लाई कीजिए। उसमें आपका किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, केवल एक इंटरव्यू के आधार पे आपका वहां पर सिलेक्शन होगा। अलग अलग प्रकार के पदों पर भर्ती निकल करके आई हुई है, जैसे कि कार्गो ड्राइवर, उसके अलावा टेक्नीशियन के भर्ती है, उसमें 10वीं 12वीं आईटीआई पास कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा हैंडीमैन के पद पर भर्ती आई हुई है। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए वहां पर भी भर्ती निकाली गई है। तो उन सभी वीडियो को जाकर के देखिए और उसमें अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप जरूर से जरूर अप्लाई कीजिए। देखिए बेरोजगारों का सबसे बड़ा दर्द जानते हैं क्या होता है दोस्तों, अगर आपकी नौकरी नहीं लगेगी ना यार तो बेरोजगारों का सबसे बड़ा दुख और दर्द वही होता है कि मुझे नौकरी नहीं मिली है। तो इस चीज़ को आप लोग समझिए। इसलिए मैं पूरा यहाँ पर एफर्ट्स लगा करके कोशिश करता हूँ कि यार आप लोग जिस वैकेंसीज के बारे में मैं आपको जानकारी दिया करता हूँ उसमें आप लोग फॉर्म को अप्लाई कीजिए और आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए। देखिए एक बार कोई भी सरकारी नौकरी लग गई ना, भले ही वो प्यून के पद पे हो, जीडीएस के पद पे हो या फिर छोटे से छोटे पद पर हो, एक बार अगर सरकारी नौकरी की मुहर लग जाएगा तो आपका जीवन पूरी तरीके से सिक्योर हो जाएगा। इस चीज़ को समझिए। और जो बच्चे जो रील्स देखा करते हैं, दिन भर टाइम पास किया करते हैं, दोस्त के साथ में जो है घूमा करते हैं सड़कों पर, यार ये सब बंद कर दो। कब तक इस तरह करोगे?
आज जानते हैं आज आपकी एज 18 साल, 20 साल, 22 साल है, कल जब 28 साल, 30 साल, 32 साल के हो जाओगे ना तो यार बहुत पछताओगे। जानते हैं क्या लगेगा कि यार लाइफ में मैं कुछ कर नहीं पाया इतना पढ़ाई करने के बाद भी। इसीलिए अपने लाइफ को बिल्कुल भी मजाक मत लीजिए, नहीं तो ज़िंदगी आपका मजाक बना देगी। पूरी तरीके से सीरियस रहिए और सीरियस रह करके जो है तैयारी कीजिए, पढ़ाई कीजिए और एक सरकारी नौकरी आप लोग हासिल कीजिए। देखिए दोस्तों, इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन अगर आपको देखना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर चले जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां पर इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन मैं डाल दूंगा, साथ में वेबसाइट का लिंक भी डाल दूंगा, वहां से जाकर के आप सभी लोग आसानी से सब कुछ देख सकते हो। बाकी दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।